नमस्कार, मैं हूं Om Dwivedi, स्वागत करता हूं आपका StudyIQ IAS Hindi के इस प्लेटफॉर्म पे और स्वागत है आपका मेरे करंट बर्निंग इशू के प्रोग्राम में, जिसमें आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं भारत में संवैधानिक पद क्यों है ज़रूरी। देखिए, आज जो आर्टिकल आया है पहले उसको देख लेते हैं एक बार। देखिए, जो आर्टिकल है वो क्या है, reminder about the unfettered constitutional post. ठीक है, तो ये जो संवैधानिक पद हैं वो क्या होते हैं इसके बारे में जानेंगे और ये चीज़ जानेंगे कि इस आर्टिकल में जो राइटर हैं वो किस चीज़ पर ध्यान केंद्रित करना चाहते हैं। ठीक है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल पद हैं उनमें ऐसी क्या चीज़ है जो आज तक जो हमने पढ़ते समय ध्यान नहीं गई, जिस पर राइटर ने हमारा ध्यान केंद्रित किया है। ठीक है, तो अगर आपने उस चीज़ पर ध्यान दिया है तो यानी कि आपकी पढ़ाई ठीक चल रही है और सही से आप पढ़ रहे हैं, लेकिन अगर नहीं ध्यान दिया है तो आज से इस चीज़ पर ध्यान दीजिए कि कॉन्स्टिट्यूशनल पदों के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल जो अपॉइंटमेंट्स हो रहे हैं उनमें भी दो तरीके की दो बातें अलग-अलग लाइनें हैं जो वो लिखी गई हैं। वो क्या है सारा प्रकरण देखते हैं। देखिए, इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं कि बात यह है कि ऐसे समझिए कि मैंने बोला आपसे कि संवैधानिक पद, ठीक है, संवैधानिक पद। अब संवैधानिक पद की जब मैं बात करता हूं तो इनका जो अपॉइंटमेंट है, क्या अपॉइंटमेंट है वो कौन करता है? इनका अपॉइंटमेंट तो राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है, यानी कि प्रेसिडेंट करते हैं इनका अपॉइंटमेंट। तो जो प्रेसिडेंट इनका अपॉइंटमेंट कर रहे हैं उनमें भी कुछ पद आप ऐसे ले लीजिए, जैसे कि मैं कुछ लिस्ट लिख देता हूं। संवैधानिक पद मैं बोल रहा हूं तो इसका मतलब वो सारे पद जो कि संविधान में मेंशन्ड है, या आप सरल शब्दों में समझें कि जिनका भी आर्टिकल है, ठीक है, जिनका भी अनुच्छेद संविधान में दिया गया है वो सारे पद, ठीक है, उनकी मैं बात कर रहा हूं। जैसे कि अगर मैं आपको एग्जाम्पल बताऊं तो एग्जाम्पल में आप ले लीजिए पीएम को ले लीजिए, जो कि कहाँ मेंशन्ड है, आर्टिकल 75 के तहत मेंशन्ड है, है ना। उसके अलावा आप एजेआई को ले लीजिए, अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया को, ये कहाँ मेंशन्ड है, 76 में मेंशन्ड है। और ले लेते हैं आप फाइनेंस कमीशन है जो, वित्त आयोग है जो, फाइनेंस कमीशन, वित्त आयोग के जो मेंबर और उसके जो चेयरमैन हैं उनके बारे में बात करें, 280 में उनका उल्लेख किया गया है। इसके अलावा आप जो इलेक्शन कमीशन या चीफ इलेक्शन कमीशन है उसके बारे में उनको भी ले लीजिए, इलेक्शन कमीशन।
चीफ इलेक्शन कमीशन, ठीक है, इनके नियुक्ति के बारे में कहाँ पर दिया है, 324 में दिया है, अनुच्छेद 324 में, ठीक है। और आप इसके अलावा जो चेयरमैन और मेंबर हैं किसके, पब्लिक सर्विस कमीशन के, उनको भी ले लीजिए। ये कहाँ मेंशन है, ये आपके जो 316 में मेंशन है, ठीक है, 316 में। तो ये सारे आपने देखे। इसके अलावा मैं एक और कैटेगरी बना देता हूँ, ठीक है, एक और कैटेगरी बना देता हूँ जिसमें कि मैं बोलता हूँ आपसे कि हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति के बारे में, ठीक है। जज की नियुक्ति ये कहाँ पर दिया हुआ है, अगर मैं सुप्रीम कोर्ट की बात करता हूं तो वो दिया है आपके अनुच्छेद 124 के तहत, और अगर मैं हाई कोर्ट की बात करता हूं तो वो दिया गया है आर्टिकल 217 के तहत, ठीक। इसके अलावा आप कैग ले लीजिए, controller and auditor general, CAG हैं जो, इनके बारे में कहाँ दिया गया है, 148 में दिया है। इसके अलावा आप गवर्नर और ले लीजिए, ठीक है, गवर्नर और ले लीजिए। गवर्नर को कहाँ दिया गया है, 155 में दिया गया है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर इतनी देर से आप वही चीज़ तो लिख रहे हैं कि जो आप ये बस इतनी यही बताना चाह रहे हैं ना कि संविधान अनु इसमें हमारे संविधान में जिनके जिनके अपॉइंटमेंट के आर्टिकल मेंशन्ड है, ठीक है, हम उन्हीं की बात कर रहे हैं, संवैधानिक पद आप बता रहे हैं, तो आपने दो बता दी, हम समझ गए, फिर भी आपने दो हिस्से क्यों बना दिए? बस यही मेन बात है यहाँ पर, ठीक है, यही कैच है कि दो हिस्से हमने इसलिए बनाए हैं कि जब आप इस पार्ट के अपॉइंटमेंट की बात करते हैं, मतलब और भी लिस्ट है लेकिन मैं यहाँ पर एक ग्रुप बता रहा हूँ कि कुछ ऐसे ग्रुप हैं जिसके आप अगर आप अपॉइंटमेंट की बात करते हैं तो वहां पर सीधा सीधा लिखा गया है कि इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होगी। क्या नियुक्ति है जो राष्ट्रपति के द्वारा होगी, है ना, नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होगी, राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है, मतलब they can be appointed, they will be appointed by the president, ये लाइन लिखी हुई है। अगर हम इनकी बात करते हैं तो यहां क्या लाइन लिखी हुई है, यहां जो लाइन लिखी हुई है वो लाइन है आपकी कि राष्ट्रपति द्वारा अपने हस्ताक्षर और मोहर के तहत इनकी नियुक्ति होगी, ठीक है, राष्ट्रपति द्वारा अपने हस्ताक्षर और मोहर के तहत, ठीक है, और मोहर के तहत, ठीक है। तो हस्ताक्षर और मोहर वाला जो पार्ट है ये यहां पर ऐड किया गया है क्योंकि राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति होगी ये तो दोनों में है, लेकिन यहां पर ये दो शब्द और ज्यादा ऐड कर दिए गए हैं, हस्ताक्षर और मोहर के द्वारा। तो क्या कहना चाह रहे हैं, ऐसा क्या है कि ये दो शब्द इसमें किए गए हैं? तो देखो होता क्या है कि जब भी कोई अपॉइंटमेंट होता है तो हमेशा राष्ट्रपति खुद नहीं साइन करते, उनके सेक्रेटरीज जो होते हैं, ठीक है, सेक्रेटरीज हैं वो साइन कर दिया करते हैं। तो जिन्होंने उनको अलाउ किया, किया हुआ होता है वो उनको उनके नाम पर साइन करते हैं। लेकिन कुछ ऐसी पोस्ट हैं जहां पर हमारे संविधान निर्माता जिन्होंने संविधान बनाया है उस वक्त ही ये चीज मेंशन की, क्योंकि ये बात उनको भी पता था कि हमेशा जो सिग्नेचर्स हैं, जो हमेशा अपॉइंटमेंट लेटर है उस पर साइन प्रेसिडेंट नहीं कर सकते, तो वो उसकी लिस्ट तो उन्होंने अलग बना दी। लेकिन कुछ लिस्ट उन्होंने ऐसी बनाई है जिसमें वो ये चाहते हैं कि प्रेसिडेंट हैं जो वो खुद साइन करें, ठीक है। इसका मतलब है कि वो यहाँ पर डिफरेंस क्रिएट करना चाहते हैं, वो यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि ये एक संकेत है कि जहाँ पर जो इनका जो है वो डायरेक्ट ही प्रेसिडेंट के अंडर में प्रतिनिधित्व रहेगा, या आप कह सकते हैं कि एग्जीक्यूटिव का कार्य कार्यपालिका का थोड़ा सा ज़्यादा हस्तक्षेप यहाँ पर चाहते हैं। आप इसको एग्जाम्पल से समझिए। एग्जाम्पल मैं कैग का ले लेता हूँ, ठीक है। कैग के एग्जाम्पल से आप ऐसे समझ लो कि भाई सरकार ने इनको अपॉइंट किया है, अब इन्हीं से कहा जा रहा है कि इनका जो है ऑडिट करो, तो क्या जिस आदमी ने इनको अपॉइंट किया, क्या ये उस आदमी से ये पूछ पाएंगे कि इतना पैसा आपको एलोकेट किया गया था तो वो सही जगह पे आपने क्यों नहीं लगाया, कहाँ लगाया, तो क्या वो पक्षपात होने के चांसेस नहीं है? हैं। तो इसलिए जो आपकी इंडिपेंडेंस वाली बात है, ठीक है, इंडिपेंडेंस वो यहाँ पर सुनिश्चित की जाती है, ठीक है। इसमें इवन कोर्ट को आप देख लीजिए, कोर्ट हो गया, कोई भी कोर्ट है जो वो तुरंत सवाल क्यों कैसे कर पा रहा है, क्योंकि उसको क्या है कि पावर मिली हुई है, ठीक है। कोर्ट को सरकार के अगेंस्ट जो एक टर्म आपने देखा होगा, जिस जिसको आपने सुना होगा क्या, checks and balance, checks and balance मतलब नियंत्रण और संतुलन का सिद्धांत जो है, ठीक है, नियंत्रण और संतुलन का सिद्धांत, नियंत्रण और संतुलन, ठीक है, नियंत्रण और संतुलन, मैं इसकी बात कर रहा हूं। बेसिकली क्या है कि यहां पर चेक्स एंड बैलेंस का जो मतलब होता है वो ये है कि देखो तीन मेन ऑर्गन है, ठीक है, डेमोक्रेसी के तीन ऑर्गन है, क्या है, एक आपका एग्जीक्यूटिव, एक लेजिस्लेचर और एक जुडिशरी, मतलब कहने का एक कार्यपालिका, एक विधायिका और एक आपकी न्यायपालिका, ठीक है। तो ये जो तीन हैं, इन तीनों के पास ये पावर है कि ये तीनों एक दूसरे के काम में वैसे तो नॉर्मली इंटरफियर ना करें, लेकिन जब भी जरूरत पड़े तो एक दूसरे के काम में इंटरफियर करके उनसे सवाल पूछने की पावर इनको, इनके पास है। मतलब कहने का कि ऐसा कोई वाटर टाइट कंपार्टमेंट नहीं है कि एक दूसरे के कामों में दखल अंदाजी दे ही नहीं सकते, ठीक है। दखल अंदाजी तो दी जा सकती है, लेकिन कब दी जा सकती है कि जब संतुलन बनाना है, ठीक है, जिससे कि क्या होगा कि अपनी मनमानी नहीं कर पाएगा कोई, मतलब कि आर्बिट्ररी पावर का प्रयोग यूज नहीं कर पाएगा कोई, अपनी मनमानी जब भी कर रहा होगा। जैसे कि कई बार आपने ये चीज़ देखी होगी कि लेजिस्लेचर का और जो जुडिशरी का है, ये द्वंद्व आपस में हमेशा देखने को मिल जाता है, विधायिका का और जो न्यायपालिका का है, कि जब भी कुछ नियमों में गड़बड़ी होती है, ठीक है, तो तुरंत जो है जुडिशरी को वहाँ पर एक्टिवेट होना पड़ता है और उनसे क्या है कि सवाल करना। तो मेन क्या है, मेन जो चीज़ है वो यहाँ पर चेक्स एंड बैलेंस की है, ताकि ये जो बॉडीज़ है उनमें स्वतंत्रता, एक तो क्या है कि ये इंडिपेंडेंस वाला बात, ठीक है, तो ये अगर स्वतंत्रता है इन जो बॉडीज़ में, इनके पास जब तक स्वतंत्रता की पावर नहीं होगी तब तक ये निष्पक्ष भाव से काम नहीं कर पाएंगे। और अगर अपने निष्पक्ष भाव से काम करते पे या अगर कोई भी बॉडी इसका मिसयूज कर रही है तो उससे सवाल करने की भी आवश्यकता है यहाँ पर, ठीक। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको इस आर्टिकल में बताई गई हैं। मेन जो फोकस है वो इन दो बातों पे किया गया है। ये जो मैंने आपको बताया कि ये वाला जो पार्ट है वो ये कहता है कि अपॉइंटेड बाय the president, मतलब राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति होगी। और उसके अलावा एक जो ये दूसरा पार्ट है वो ये कहता है कि राष्ट्रपति के हस्ताक्षर और मोहर के द्वारा, राष्ट्रपति के हस्ताक्षर और मोहर से के द्वारा इनका जो है नियुक्ति की होगी, ठीक है। तो ये वाली जो दो चीज़ें हैं इस पर यहाँ पर डिफ्रेंशिएट किया गया है। चलिए देखते हैं पूरे आर्टिकल को। और पूरे आर्टिकल को मैं आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूं जो कि हमारे LIVE FOUNDATION BATCH 4 से संबंधित है। देखिए LIVE FOUNDATION BATCH 4 है जो, उसकी घोषणा हो चुकी है, जो कि 22 अप्रैल से शुरू हो रहा है। शाम के 6 बजे ये क्लासेस डेली बेसिस पर होंगी। वो सारी चीज़ें जो आपको एक ऑफलाइन सेंटर में होती हैं, जो आपको लगता है कि एक ऑफलाइन कोचिंग में होनी चाहिए, वो हमारे यहाँ पर सारा कुछ मौजूद है, जिसके लिए अलग अलग प्रोग्राम्स हैं जिसके तहत आप देख सकते हैं, जो कि यूट्यूब पर भी मौजूद हैं। जो हमारा सारे जो फीचर्स हैं इस LIVE FOUNDATION BATCH 4 के, वो ऑलरेडी आपको यूट्यूब में मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आपके मैं फ़ीस की बात करता हूं तो फीस है 30,500, लेकिन अगर आप मेरा कोड ओम लाइव यूज़ करते हैं तो इस कोड पर फीस है जो वो 18,999 हो जाएगी आपकी फ़ीस, ठीक है। तो अगर आप इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो ओम लाइव कोड का यूज़ करके आप यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। और खबरें क्या है, वही कि हालिया दिनों में भारत के जो सर्वोच्च अदालत है उसने विभिन्न संवैधानिक अधिकारियों की स्वतंत्रता को लेकर के जो है वो टिप्पणी की है, जिसमें कि उन्होंने सेना बनाम सेना वाले मामले में राज्य की राजनीति में राज्यपालों द्वारा निभाई जा रही जो सक्रिय भूमिका है उसको बोला, और जो आपका चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन की नियुक्ति के नामों का सुझाव देने के लिए एक समिति बनाकर कार्यपालिका के विशेषाधिकार समिति के बारे में बताया, ठीक है। तो ये कुछ खबरें चल रही हैं जिसकी वजह से ये आर्टिकल है, क्योंकि अभी ये कुछ पिछले कुछ समय से ये भी सुनने में आ रहा है कि कई बार क्या कहा जाता है कि जो भी ये कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, ठीक है, क्या है, जितने भी ये कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन हैं वो अपनी लेगेसी को खो रहे हैं, ठीक है। तो क्योंकि वो अपनी लेगेसी को खो रहे हैं तो इसलिए यहाँ पर चेताना ज़रूरी है, यहाँ पर बताना ज़रूरी है कि नहीं, आप अपनी इंडिपेंडेंस जो पावर जो आपको दे रखी है, जैसे कि इलेक्शन कमीशन हो गया, इसके अलावा आपका कोर्ट हो गया, सीजे कैग हो गया, इनको जो पावर दे रखी है उसके तहत उनको किसी भी दबाव में नहीं आना है और बिना दबाव के उनको काम करने की शक्ति है जो वो मिली हुई है। हालांकि कई बार ये चीज़ देखी गई है कि कभी जब सरकार बहुत पावर में होती है तब ये कई बार देखा गया है कि जो दूसरा आपका जो पलड़ा है जिसे आप न्यायपालिका कह सकते हैं, न्यायपालिका है जो काफ़ी कमज़ोर दिखाई देता है, और वहीं जब उल्टा होता है इसका कि सरकार जब कमज़ोर होती है तब न्यायपालिका अपना काफ़ी हाई ज़्यादा अच्छे रोल में दिखाई देता है, ठीक है। तो उसी चीज़ के लिए यहाँ पर बताया गया है कि आपको जो जितने भी संवैधानिक पद हैं उनको एक विशेष अधिकार दिया गया है। चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले देख लेते हैं कि संवैधानिक पद क्या है। तो जैसा मैंने आपको बताया कि संविधान द्वारा उल्लिखित पद है जो, ठीक है, और इनको संविधान में जिनका उल्लेख मिलता है और इन्हें अपना अधिकार और शक्ति संविधान से ही प्राप्त होती है, ठीक है। और इनका जो काम है, कार्यतंत्र है, उसमें जो भी बदलाव है उसमें संविधान में संशोधन करके ही उसमें बदलाव किया जा सकता है, ऐसे उसमें बदलाव भी नहीं हो सकता, ठीक है। इसके अलावा अगर हम इनकी ज़रूरतें की बात करें कि क्यों है इसकी ज़रूरत, तो देखिए जैसा कि मैंने आपको दो टर्म अभी यूज़ करे थे, चेक्स एंड बैलेंस, ठीक है। तो वही वाली बात है कि संतुलन बनाए रखने के लिए, विभिन्न अंगों में संतुलन बनाए रखने के लिए इसकी आवश्यकता है, और निर्वाचित सरकार के द्वारा सत्ता के मनमाने उपयोग को रोकने के लिए, जो ताकि कोई आर्बिट्ररी यूज ना कर सके, मनमानी ना कर सके अपनी, तो उसके लिए भी इनकी ज़रूरत है। और कोई भी बॉडी जो काम कर रही है वो बिना भय के स्वतंत्र रूप से अपना काम कर सके, ताकि जबकि भाई आर्टिकल 324 में इलेक्शन कमीशन को ये पावर दी गई है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन उनको कराना है, तो निर्वाचन कराने की जो पावर है वो यहाँ पर दी गई है, तो जिसके तहत उस उनको किसी भी भय में नहीं आना है, क्योंकि वो एक इंडिपेंडेंस वहाँ पर प्रोवाइड कराई गई है उनको इस चीज़ के लिए, ठीक है। तो वही, तो बिना भय या फिर पक्षपात के राष्ट्र के व्यापक हित में काम करता है उनको, ठीक है। और नागरिक अधिकारों को सुनिश्चित रखने के लिए भी आप कह सकते हैं कि इसकी ज़रूरत है, और लोकतंत्र को स्थायित्व प्रदान करने के लिए भी इसकी ज़रूरत है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं आपको कुछ संवैधानिक संस्थाएं या पद की बात करें जो हम पहले भी अभी कर चुके हैं, जैसे कि आपका चुनाव आयोग सीएजी आर्टिकल 148 के तहत, ठीक है, राज्यपाल की नियुक्ति ये आर्टिकल 155, संघ और राज्य लोक सेवा आयोग 315, उसके बाद आपका national commission for SC ST वाला जो और ओबीसी वाला है जो, ठीक है, वो आर्टिकल 338, 338 ए और 338 बी के तहत दिया हुआ है। तो ये सारी आप चीज़ें देख पा रहे हैं। सर्वोच्च और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति जो अभी हमने बात करी।
जो मैंने अभी लिस्ट बनाई थी वही चीज़ है यहाँ पर भी बताई गई है, जो कि आपको ये बता रही है कि ये सारी जो है वो संवैधानिक संस्थाएं हैं जिनके बारे में हम अभी चर्चा कर रहे हैं। ठीक, चलिए, और अगर हम कुछ अन्य बातों की बात करें तो देखिए सर्वोच्च न्यायालय और जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश हो गए, कैग हो गए, राज्यपाल हो गए, इनकी जो नियुक्तियां हैं वही चीज़ कि राष्ट्रपति द्वारा उनके हस्ताक्षर और मुहर, ठीक है, ये है मेन पॉइंट यहाँ का, हस्ताक्षर और मुहर, ये जो शब्द है इसके तहत वारंट द्वारा नियुक्ति किया जाएगा। ये इन शब्दों का इस्तेमाल किया गया है कुछ पोस्टों के लिए, और कुछ पोस्ट हैं उसमें सिर्फ डायरेक्ट ये बोला गया है कि by the president of India, है ना, कि राष्ट्रपति के द्वारा किया जाएगा, तो वही, ठीक है। तो ऐसे जैसे कि S C S T O B C रा, राष्ट्रीय आयोग हो गया के अध्यक्ष और उनके सदस्य, उसमें भी यही चीज़ यूज़ की गई है, हस्ताक्षर और मुहर वाली, ठीक है। जबकि मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति के लिए क्या क्या यूज़ किया गया है, राष्ट्रपति करेंगे, ठीक है, राष्ट्रपति करेंगे। जो शब्द है वहां पर शब्दों में अंतर है, तो वही चीज यहां पर बताई है जिस पर हमने मेन डिफरेंस क्रिएट किया है कि दो जो टर्म है, जो उन दो टर्म का यूज अलग अलग किया गया है। तो यहां पर संविधान निर्माता पहले से ही स्पेशल एम्फेसिस है जो वो स्पेशल अटेंशन देना चाहते हैं और बताना चाहते हैं कि भले ही ये सारे संवैधानिक पद हैं, लेकिन कुछ संवैधानिक पदों में डायरेक्ट जो है संरक्षण किसका रहेगा, राष्ट्रपति का होना जरूरी है। तो मेरे ख्याल से आप इस आर्टिकल को समझ चुके होंगे। अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप मुझे कुछ सजेशन देना चाहें तो या तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, या फिर Om dot Narayan at the rate study I Q dot com पर मेल भी कर सकते हैं, या फिर आप मुझे टेलीग्राम का मेरी पर्सनल यूज़र, मेरा जो यूज़र नेम है वो है Om Dwivedi zero zero seven, इस पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और Om Dwivedi study I Q ये मेरा चैनल है जिस पर आप मुझे करंट अफेयर्स के लिए फॉलो कर सकते हैं। ये पीडीएफ मैं वहीं पर शेयर कर दूंगा। चलिए फिर मिलेंगे अपने अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।